तो काजल बनाने के लिए आप जैसे कि मैंने कहा सत्ता नासी यह सवनक्षिरी के दूद के अंदर इसका जो रस है रस मेरा ताथ परिय इसके बिख्ष का रस नहीं इसके पौधे का रस नहीं अब ही तो इसके इंदर से निकलने वाला जो दूद है उसको तोड़ करके जो पिल दिन में सुख जाएगा फिर भीगो दीजिए आप पांस साथ बार उस रस को उसके अंदर भीगो पाएंगे विगोने के बाद में गया काजल तयार हो जाएगा आप जरूर इस काजल का प्रियोग करिए आप देखेंगे यह अत्यंत प्राकृतिक है यहां अत्यंत गुनका रापकारी है और यहां की तोचा को खराब नहीं करेगा आपकी आँको खराब नहीं करेगा आजकी हम आता हैं लगाती हैं लिपस्टिक और फिर ब्हुत भी उसके अंदर भ Forbes जो सकता है बाते हम्के लेकिन करता हैं क्योंतों तु अपने मुझे गर्लेड वाली जो चीज होती हैं उसको पोट दी हैं उसकी वजह से आपको cancer हो सकता है आपके अंदर के आतों के गाव हो सकता है क्योंकि वोट में लगी हुई चीज अपने आपको कभी ने कभी आपके जिवा के माद्यम से या टच होने से वह अंदर जा सकता है तो इस तरह के हानी कारक जो क्यामिकल्स हैं उसी तरह से आप आखों में जो काजल लगाते हैं आज के लिए बड़ी बड़ी कंपनी और ब्रांड देखते हैं देखने के बाद में भी फिर भी वहां पर क्योंकि वह क्यामिकल्स होने के उज़से बहुत सारी जो हानी है वह आपको उठाने पड़ती है तो अब हम आज आपको सुंदर्ता के लिए आपके लिए लापकारी बात कर रहें काजल के विशे में